हरियाणा में आम आदमी पार्टी और Congress के बीच गठबंधन के फैसले को लेकर अभी भी सस्पेंस बना हुआ है। कभी गठबंधन की खबरें तेज हो जाती हैं तो कभी आम आदमी पार्टी के नेता इसे साफ तौर पर नकार देते हैं। इसी कड़ी में अब आम आदमी पार्टी के नेताओं ने बड़ा ऐलान कर दिया है, जिसे सुनकर अमेरिका के दौरे पर गए राहुल गांधी के गेम प्लान पर पानी फिरता नजर आ रहा है। दरअसल आप नेता संजय सिंह ने यह ऐलान करते हुए कहा है कि हरियाणा में आम आदमी पार्टी बिना किसी गठबंधन के अकेले चुनाव लड़ने के लिए पूरी तरह तैयार है। पार्टी को अब केवल तिहाड़ जेल में बंद अपने मुखिया arvind kejriwal के सिग्नल का इंतजार है। उनका सिग्नल मिलते ही पार्टी चुनाव कैसे लड़ेगी, ये बात साफ हो जाएगी। जानकारी के लिए आपको बता दें कि आज एक प्रेस वार्ता के दौरान जब संजय सिंह से Congress और आपके गठबंधन को लेकर सवाल पूछा गया तो संजय सिंह ने साफ तौर पर कहा कि अब हमारे पास काफी कम समय बचा हुआ है। नामांकन की तारीख 12 सितंबर है, बेहद नजदीक है और सभी सीटों पर आम आदमी पार्टी की तैयारी पूरी हो चुकी है। बस आलाकमान के फैसले का इंतजार है, जिसके तुरंत बाद ही कैंडिडेट की लिस्ट जारी कर दी जाएगी। संजय सिंह ने कहा कि हरियाणा में हमारा संगठन काफी मजबूत है। आम आदमी पार्टी की हरियाणा में पूरी तैयारी है। उम्मीदवार घोषित करने की प्रक्रिया पूरी हो चुकी है। जैसे ही उन्हें पार्टी के सुप्रीमो से इजाजत मिलती है, आम आदमी पार्टी की सूची जारी कर दी जाएगी। जो लोग संगठन का काम जमीन पर कर रहे हैं, वो लोग arvind kejriwal से चर्चा करके इस मुद्दे पर आगे बढ़ेंगे। संजय सिंह ने आगे कहा कि हरियाणा में आम आदमी पार्टी की ओर से सारा काम संदीप पाठक और सुशील गुप्ता देख रहे हैं और उनकी पूरी तैयारी है। संजय सिंह के बयान के बाद जहां एक और माना जा रहा है कि आम आदमी पार्टी और Congress के बीच गठबंधन की स्थिति को लेकर आज का दिन काफी अहम है, तो वहीं आपको बता दें कि हरियाणा में Congress ने अब तक 41 सीटों पर अपने उम्मीदवारों की लिस्ट जारी कर दी है। बात करें आम आदमी पार्टी की हरियाणा इकाई के प्रमुख सुशील गुप्ता की, तो उन्होंने भी अब पार्टी पर दबाव बनाना शुरू कर दिया है। सूत्रों की माने तो सुशील गुप्ता ने कहा है कि अगर Congress 5 अक्टूबर को होने वाले चुनाव के लिए आम आदमी पार्टी के साथ गठबंधन को अंतिम रूप नहीं देना चाहती है, तो पार्टी आज शाम तक सभी 90 सीटों के लिए अपने उम्मीदवारों की घोषणा कर देगी। पार्टी ने इसकी पूरी तैयारी भी कर ली है। गुप्ता ने आगे कहा कि हरियाणा में आपका हर कार्यकर्ता सभी 90 विधानसभा सीटों पर मजबूती से चुनाव लड़ने के लिए पूरी तरह तैयार है। अब सवाल यह है कि अब तक इंडिया गठबंधन के तहत साथ-साथ नजर आने वाली आप और Congress के बीच आखिर पेच कहां फंस रहा है। तो आपको बता दें कि हरियाणा विधानसभा चुनाव में दोनों पार्टियों के बीच गठबंधन न होने की बड़ी वजह सीटों की संख्या है। सूत्रों के मुताबिक जितनी सीटों पर आम आदमी पार्टी चुनाव लड़ना चाहती है, उतनी संख्या पर दोनों पार्टियों के बीच सहमति नहीं बन रही है। जहां Congress हरियाणा में आपको केवल 4-5 सीटें देना चाहती है, तो वहीं आम आदमी पार्टी 10 सीटों की मांग पर अड़ी हुई है। राहुल गांधी चाहते हैं कि केजरीवाल की पार्टी के साथ मिलकर चुनाव तो लड़ा जाए, लेकिन ज्यादा सीटों पर आम आदमी पार्टी के उम्मीदवारों को उतारने से वो कतराते नजर आ रहे हैं। ऐसे में अब देखना यह होगा कि क्या आप और Congress के बीच बात बनती है या आम आदमी पार्टी सभी 90 सीटों पर हरियाणा में अकेले चुनाव लड़ने के लिए उम्मीदवारों की लिस्ट जारी करेगी।